दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने चावल लिए हैं और इन चावलों में ये घुन पड़ गई है, यानी कि ईली पड़ गई है। दोस्तों, जब हमारे चावल बहुत ज़्यादा पुराने रखे होते हैं तो उनमें बहुत जल्द से जल्द कीड़े लग जाते हैं। किसी किसी के घर में बहुत ज़्यादा चावल आता है, यानी कि एक बोरी भर के आ गया या एक टीन भर के आ गया है तो आप स्टोर करना चाहेंगे। और दोस्तों, जब आप स्टोर करके रखते हैं तो बरसात का मौसम आता है और नमी की वजह से चावलों में कीड़े हो जाते हैं। तो आज मैं आपको ऐसे ट्रिक्स बताऊंगी कि आपके चावल हो या फिर दाल हो, कोई सी भी चीज़ आप इसको स्टोर करिए आराम से, इसमें एक भी कीड़े नहीं पड़ेंगे। दाल चावलों में किसी भी प्रकार का कीड़ा नहीं पड़ेगा। जैसे मैं आपको बताऊंगी वैसे आप जरूर यूज करें। तो चलिए नंबर वन ट्रिक आपको बताती हूँ। सबसे पहला ट्रिक ये है कि आप लें एक एयर टाइट डब्बा। आप इस तरीके से एयर टाइट डब्बा ले लीजिए और इस डब्बे में सबसे पहले हम डालेंगे क्या, इसमें डालेंगे हम पेपर, यानी कि हमें लेना है एक न्यूज़ पेपर। और उस न्यूज़ पेपर को हम क्या करेंगे, जैसा कि मैं आपको छोटे डब्बे में बता रही हूँ, एक किलो चावल के हिसाब से, एक किलो चावल या दो किलो चावल में आप इस तरीके से न्यूज़ पेपर फाड़िएगा आधा और इसको फोल्ड करके, ये देखिए मैं इसको फाड़ ले रही हूँ, और इसको फोल्ड करके हम इस डब्बे में डाल देंगे इस न्यूज़पेपर को। दोस्तों, ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा अच्छे है और आप देखना आपके चावलों में एक भी कीड़े नहीं पड़ेंगे, चाहे आपके चावल एक कनस्टर भर के हों या फिर दो किलो हो या फिर एक बोरी भर के हों, आप चावलों को बड़े आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आप डब्बे के तरी में, यानी कि तली में आप इस तरीके से न्यूज़पेपर को, अखबार को आप इस तरीके से फोल्ड करके रख दीजिए और इसमें ऊपर से डाल दीजिए चावल। ये देखिए आप चावलों से पूरे डब्बे को भर दीजिए और डब्बा थोड़ा खाली रखिएगा। अब थोड़ा डब्बा जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने चावल को भर दिया है इसमें। अब इसमें हम क्या करेंगे, ऊपर से भी हम इस न्यूज़पेपर को यानी कि अखबार को फोल्ड करके डाल देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैं फोल्ड करके डाल दूंगी और बस इसका आप ढक्कन बंद कर दीजिए। दोस्तों, इसमें जो चावलों में बरसात के मौसम में जो नमी आ जाती है, आप देखना आपके चावलों में एक भी कीड़े नहीं लगेंगे, क्योंकि जो इसका एक्स्ट्रा नमी है वो सारा नमी ये जो न्यूज़पेपर है ये खींच लेगा, ये सोख लेगा, जिससे कि आपके चावल बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे। इसमें एक भी ईली नहीं पड़ेगी, एक भी कीड़े नहीं पड़ेंगे। बिल्कुल आप आराम से इसको स्टोर करिए। इस तरीके से आप दाल चावल को स्टोर कर सकते हैं। अब ट्रिक नंबर दो बताती हूँ आपको। इस तरीके से आप चावल लीजिए एयर टाइट डब्बे में, और अब आपके पास में अगर लौंग है तो आप लौंग ले लीजिए। ये देखिए मैंने कुछ लौंग ले ली है और इन लौंगों को हम डाल देंगे इस चावल में और हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप किसी बर्तन में डाल करके चावल को अच्छे से मिक्स कर दें।
और अगर दो किलो चावल है तो आप इस तरीके से हाथों से मिला दें और इसका कैप कर दीजिए बंद, यानी कि इसका ढक्कन लगा दीजिए। दोस्तों, इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपके चावलों में या दाल में किसी में भी कीड़े बिल्कुल नहीं पड़ेंगे। मैं जो नुस्खा इस वीडियो में बता रही हूँ, इनमें से आप एक भी नुस्खा यूज़ कर लीजिए, कोई सा भी नुस्खा यूज़ करिए, कोई सी भी ट्रिक यूज़ करिए, आपके चावल बिल्कुल अच्छे बने रहेंगे, सुरक्षित बने रहेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने चावलों को हिला दिया है। अगर बड़ा कनस्टर है तो आप सबसे पहले चावल को किसी परात में ले लीजिए, किसी तसले में ले लीजिए, थाली में ले लीजिए और उसमें लौंग डाल करके मिक्स करके और बाद में चावल भर दीजिए डब्बे में। तो इस तरीके से आप स्टोर कर सकते हैं। आपके चावल सालों साल चलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इन चावलों को आप एक दो साल तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। अब ट्रिक नंबर थ्री, अब यहाँ पे आपको बताती हूँ कि आपको चावल लेना है। चावल में आप क्या करेंगे, दाल चावल कुछ भी ले सकते हैं। आप थोड़ा सा तेल ले लीजिए सरसों का। ये देखिए मस्टर्ड ऑयल हमें बिल्कुल थोड़ा सा ही लेना है। इस मस्टर्ड ऑयल को यानी कि सरसों के तेल को हम क्या करेंगे, अपने दोनों हाथों में, हथेलियों में अच्छे से लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको लगाना है और लगा करके आप चावल में, ये देखिए इस तरीके से चावलों में इस तेल की कोटिंग कर दीजिए। ये देखिए चावलों में अच्छे से तेल को रगड़ दीजिए ताकि पूरे चावल में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप किसी बर्तन में निकाल करके चावल में इस तेल का मोहन लगा देना। आप देखना आपके चावल बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे और बरसात का भी मौसम निकल जाएगा। फिर भी दोस्तों आपके चावलों में बिल्कुल किसी भी प्रकार की कोई नमी नहीं आएगी। तो आप इस तरीके से भी अपने चावलों को या फिर दाल को स्टोर कर सकते हैं, साल दो साल के लिए बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे। ये बहुत ही ज़्यादा काम का नुस्खा है, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। चलिए नुस्खा बोल लीजिए या फिर ट्रिक्स बोल लीजिए। अब ये चीज़ हो गई है। मैं जो आपको बता रही हूँ इनमें से कोई भी सामान आपके पास में इजी वे में हो, आराम से हो आपके घर में, वही चीज़ इसमें यूज कर लेना, वही ट्रिक यूज कर लेना। तो ये देखिए इस तरीके से हम ढक्कन बंद कर देंगे। अब दोस्तों जी ये लौंग की जो खुशबू है ना, इस लौंग की खुशबू से जो ईरी पड़ जाते हैं या घुन भी पड़ जाते हैं तो ये मर जाएँगे, चावल में ख़त्म हो जाएँगे। इसको आप बाद में निकाल देना। अगर नहीं भी पड़े हैं, नए चावल बिल्कुल है, तो इसमें आप जब डाल देंगे तो बिल्कुल भी साल दो साल तक आप आराम से स्टोर करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब किसी किसी के यहाँ क्या होता है, स्टील के डब्बे में चावल को रखते हैं। अब स्टील का डब्बा किसी किसी का बहुत लूज होता है, यानी कि एयर टाइट नहीं होता है, तो आप क्या करें ऐसे में, आप ऐसे में ये करिए कि आप इस तरीके से पॉलीथीन ले लीजिए। सभी के घर में जो सामान आता है मार्केट से पॉलीथीन भी मिलती है, तो आप इस तरीके से पॉलीथीन ले लीजिए और इस पॉलीथीन को आप क्या करें, डब्बे के ऊपर इस तरीके से चावल को भर के और डब्बे के ऊपर इस तरीके से आप टोपी टाइप में आप इसको पहना दीजिए और इसके बाद में हम इसका ढक्कन लगा देंगे, जिससे कि ये हमारा जो डब्बा है बिल्कुल एयर टाइट हो जाएगा, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं जाएगी और बिल्कुल भी हवा तक नहीं जाएगी, जिससे कि हमारे चावल या फिर दाल बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे।
दोस्तों, बहुत से लोग क्या करते हैं कि चावल जब बहुत पुराने हो जाते हैं तो उनको फेंक देते हैं। क्यों फेंक देते हैं? कि कीड़े पड़ जाते हैं। नहीं दोस्तों, आप फेंकिए बिल्कुल नहीं। कभी भी अगर आपके चावलों में कीड़े पड़ भी गए हैं तो उनका थोड़ा सा आप मुश्किल से पंद्रह मिनट के लिए आप उसको फैला करके डाल दीजिए पंखे के नीचे और आपके सारे कीड़े निकल जाएँगे चावल के। और फिर आप ये सामग्री यानी कि लौंग जो मैं ट्रिक्स बता रही हूँ, आप इनमें डाल दीजिए, यूज़ करिए और आपके चावल में कभी भी कीड़े नहीं पड़ेंगे। आप आराम से दो साल तक यूज़ कर सकते हैं। अब ट्रिक नंबर फोर, अब देखिए अगला तरीका मैं आपको बताती हूँ। चावल को लीजिए, अब इसी चावल में मैं आपको बता दे रही हूँ, इनमें से आप कोई भी एक तरीका यूज़ कर लीजिए। आपके यहाँ लाल मिर्ची तो होगी ही होगी, ये सभी के घर में आराम से मिल जाती है। तो लाल मिर्ची का आप क्या करिए, चार छः सात मिर्ची ले लीजिए। और अगर आपके चावल ज़्यादा है, यानी कि एक बोरी है या फिर एक कट्टा है, तो उसी हिसाब से आप ज़्यादा भी मिर्ची डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मिर्ची को ले लीजिए और चावल के नीचे, तली में, बीच में इस तरीके से लेयर के हिसाब से आप बिछा दीजिए और चावल के अंदर भी इसमें मिर्ची डाल दीजिए और इस तरीके से इसका कैप भी लगा दीजिए, जिससे कि ये डब्बा एयर टाइट हो जाए और आपके चावल भी सुरक्षित रहेंगे, एक भी कीड़े नहीं पड़ेंगे। अब मैं बताती हूँ एक और तरीका आपको। आप क्या करें, सबसे आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ और बिल्कुल फ्री का तरीका है, इसके एक भी पैसे नहीं लगेंगे। ये है दोस्तों नीम। नीम के पेड़ हर जगह मिलते हैं, पार्क में, रोड के किनारे, कहीं पर भी आराम से आपको नीम का पेड़ मिल जाएगा। तो आप क्या करें, नीम को इस तरीके से तोड़ लीजिए विद डंडी, क्योंकि डंडियों में जो नीम की डंडियाँ होती हैं इनमें बहुत खुशबू होती है, बहुत तेज खुशबू होती है। और दोस्तों अगर आप नीम इस तरीके से चावलों के बीच में आप डाल दीजिए इस तरीके से और डब्बे को बंद कर दीजिए, दोस्तों आपके चावलों में एक भी कीड़ा नहीं पड़ेगा, एक भी इली नहीं पड़ेगी। आपके चावल साल, दो साल, तीन साल बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे। और आपको ये जो नीम है बिल्कुल हरी नीम ही डालनी है। अब जैसे अगर चावल में आप नीम की डंडी नहीं डालना चाहते हैं तो आप क्या करें, इन नीम की पत्तियों को निकाल लें। जैसे कि मैं इन नीम की पत्तियों को निकाल ले रही हूँ और निकालने के बाद में इसको हम क्या करेंगे, पत्तियों को चावल में डाल देंगे। तो चलिए इनको मैं निकालती हूँ। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, ऑल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। दोस्तों आजकल के जो नए बच्चे हैं, जो नई नई शादियां होती हैं बच्चों की, वो नहीं जानते हैं कि किस तरीके से स्टोर करना है। किसी किसी के यहाँ दो किलो चावल भी आते हैं, उनमें भी ईली पड़ जाती है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप पत्तियों को लें तो पत्तियों को इस तरीके से चावल में अच्छे से डाल दें, अंदर कर दें चावल के बीचों बीच, चावल के बीच में दबा दें पत्तियों को।
नीम की पत्तियों को और इस तरीके से ढक्कन लगा दें। बस आपके चावल दो साल, तीन साल के लिए सुरक्षित रहेंगे। और दोस्तों, एक बात मैं आपको बता दूँ, जब आप नए चावल लेकर के आते हैं तो उनसे पेट खराब होने लगता है, पेट में कई बीमारियाँ बन जाती हैं। तो इसलिए आप पुराने चावल खाइए। पुराने चावल सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं और जब पुराने चावल आप बनाते हैं तो उसमें सुगंध भी बहुत अच्छी आती है। साथ ही साथ आपके जो पुराने चावल होते हैं ना वो आपके पेट के डाइजेशन को अच्छा रखता है और साथ ही साथ आपके चावल जब आप बनाते हैं चावल तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से फरफरे यानी कि छरछरे से चावल बनते हैं। एक एक चावल अलग अलग हो जाता है और इसमें खुशबू बहुत खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। इसलिए आप इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करना। अब इनमें से कोई भी ट्रिक आपको अच्छी लगी हो, वही ट्रिक आप यूज़ कर लीजिए। अब मैं आपको एक तरीका और बताती हूँ नीम का। तो हम क्या करेंगे, नीम की पत्तियों को भी ले लेंगे और नीम की डंडियों को भी ले लेंगे। हमें बिल्कुल हरा नीम लेना है, सूखा नीम बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो हरे नीम में बहुत अच्छी खुशबू आती है, इन डंडियों में भी बहुत खुशबू अच्छी आती है। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से अगर डंडी बहुत ज़्यादा टाइट है तो आप इन डंडियों को हटा दीजिए और जो कोमल डंडियाँ हैं उनको आप इसी के साथ में पीस लीजिए। तो चलिए हम क्या करेंगे, इन सभी नीम को लेंगे और मिक्सी के जार में इसका हम बना लेंगे पेस्ट। तो चलिए मैं यहाँ पे विद डंडी के इसमें डाल दे रही हूँ और जो टाइट डंडी होगी उसको मैं निकाल दूँगी और इसमें मैं बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि अच्छे से ये पिस जाए। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो ये देखिए मैं सारी नीम की पत्तियों को मैंने डाल दिया है ग्राइंडर जार में जार में और अब इसके बाद इसको मैंने पीस लिया है, यानी कि इसका चटनी बना ली है। तो ये देख सकते हैं इसकी चटनी बन चुकी है और आप देख सकते हैं इसको बहुत ज़्यादा बारीक इसका चटनी नहीं बनानी है, दरदरा सा हमें इसको पीसना है। अब हम क्या करेंगे, इसकी बना लेंगे गोलियाँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है, तो इसकी हम इस तरीके से गोलियाँ बना लेंगे। छोटी बड़ी किसी भी साइज की आप गोली बना सकते हैं, पेड़े टाइप में भी बना सकते हैं और गोल गोल बॉल टाइप में भी बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। तो इस तरीके से आप लीजिए और इसके बॉल बना करके आप इस प्लेट में रख लीजिए। दोस्तों इसका बेनिफिट भी मैं आपको बताऊंगी। बहुत से तरीके होते हैं दाल चावल को बचाने के लिए और मैं और भी बताऊंगी तो बहुत वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आप इस तरीके से इन सभी नीम की जो चटनी बनाई है इसके मैं सारे लड्डू बना लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने बना लिया है और अब इसको हम क्या करेंगे, इसको सुखा लेंगे। अब इसका चावल में, दाल में और अगली वीडियो कैसे यूज करनी है मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी। तब तक मैं इन नीम के पेड़ों को यानी कि बॉल को सुखा लेती हूँ और अगली वीडियो में आपको बताऊंगी इसका यूज करना। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करिए। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले और मुझे कमेंट जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।